जियो सिनेमा पे विक्रांत मासी, सुनील ग्रोवर एंड मौनी रॉय की न्यू मूवी ब्लैकआउट आ चुकी है, जिसकी ट्रेलर देखने के बाद मुझे फ़िल्म से ज़्यादा कुछ उम्मीद थी नहीं। ऊपर से डायरेक्टर साहब की भी मैंने कोई फ़िल्म देखी नहीं है, या कहूँ उन्होंने कोई अच्छी फ़िल्म बनाई ही नहीं है। खैर, ये एक कॉमेडी थ्रिलर फ़िल्म है जो ट्रेलर की तरह रूखी सूखी है या सच में फ़िल्म में कुछ बात है, चलिए बात करते हैं। लगभग दो घंटे की फ़िल्म है, जिसकी कहानी एक रात की है, पर आपको तो पता ही है एक रात में क्या कुछ नहीं हो जाता है। एक रात में पूरी सिटी की लाइट गोल हो जाती है। तभी एक जर्नलिस्ट लीने अपने बीबी के लिए ऑमलेट लेने निकलता है। सुनसान रास्ता है, अंधेरा है, ऊपर से बारिश, कितना डरावना रात है ना। ऐसे में लीने के गाड़ी के साथ होता है किसी गाड़ी का एक्सीडेंट, जो उसकी लाइफ ही बदल देता है। गाड़ी में होता है सोना, वो सोना देख के जर्नलिस्ट का भी नियत बिगड़ जाता है। जो फ्रॉड लोगों का पर्दाफाश करता है वो खुद फ्रॉड निकलता है। सारा सोना खुद के गाड़ी में डाल के निकल जाता है, पर रास्ते में उसे चार अनजान शख्स मिलते हैं जो इस अंधेरे रात में उसके हमसफर बन जाते हैं। पर जो जैसा दिखता है वैसा है नहीं, हर किसी का कुछ ना कुछ राज है जो लीने के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। ऊपर से इन सब के बीच एक लाश भी है, पर वो लाश किसका है, कौन है वो चार अनजान शख्स, और क्या लीने सोने के साथ सही सलामत घर पहुंच पाएगा? ये सारे सवालों का जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखना पड़ेगा। फिल्म अच्छी है, कहना पड़ेगा, जितना सोचा था उससे बेटर ही है। काफ़ी ट्विस्ट और टर्न है जो अनएक्सपेक्टेड थे, पर उतना इम्पैक्टफुल नहीं है। कुछ चीज़ों के बारे में तो आपको पहले से ही पता चल जाएगा, पर फिल्म में कॉमेडी भी है जो कुछ जगह काम करती है और कुछ जगह पूरी तरह फ्लैट चली जाती है। लेकिन फिल्म के अंदर जो बैकग्राउंड म्यूजिक, जो गाने और अनिल कपूर की जो बैकग्राउंड में वॉइस सुनने को मिलती है वो काफ़ी अच्छी थी। फिल्म में विक्रांत मासी और सुनील ग्रोवर की परफॉर्मेंस लाजवाब है। उन दोनों की केमिस्ट्री काफ़ी अच्छी है जिसे देखने में मज़ा आता है। साइड कैरेक्टर्स भी अपने रोल काफ़ी अच्छे से निभाए हैं, लेकिन मौनी रॉय को देख के ऐसा लग रहा था कि नागिन की कैरेक्टर से अभी तक बाहर नहीं आई है। खैर छोड़ो, मुझे फिल्म ठीक ठाक ही लगी। आप टाइम पास के लिए एक बार देख सकते हो। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
बाय बाय, टाटा, खत्म।